नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये ज्ञान, हस्तरेखा का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली मेरे सामने है। पुरुष जातक हैं आप और आपकी शानदार रियल हथेली विवेचना के लिए इस समय आई हुई है। आपकी हृदय की लकीर को अगर हम बारीकी से देखें तो इस प्रकार का एक चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है और हल्का इसमें मस्तिष्क की रेखा से जाती हुई लकीर भी आ रही है। फिर भी इसको हम जो है विष्णु का तिलक ही मानेंगे, जो एक्चुअल अवस्था में ये आ रहा है। ये चिन्ह बता रहा है कि आप बहुत ज़्यादा सौभाग्यशाली व्यक्ति हैं। आपका भाग्योदय जो है बहुत जल्दी होने वाला है और जीवन में शानदार स्थिति को आप प्राप्त करने वाले हैं। दूसरा, आपका जो पंच तत्व है, पंचभूत है, जिनसे आपका शरीर बना हुआ है, फाइव एलिमेंट जिन्हें कहते हैं, जो आपके शरीर के सातों चक्र हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और आपकी जो पांच कर्म की इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो भगवान विष्णु आपके इष्ट देव है। जितना ज़्यादा शरणागति जाएंगे, जितना ज़्यादा समर्पण रहेगा, जीवन में निश्चित ही उतनी दिव्यता को और उतनी ही भव्यता को आप प्राप्त करेंगे। लेकिन ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका समर्पण किस क्वालिटी का है, किस स्तर तक का है। दूसरा, ये चिन्ह निश्चित रूप से बता रहा है कि अगर आप अपने जीवन काल में अच्छे कार्य करते हैं और अच्छी राह पर चलते हैं तो किसी भी काम में आपको आने वाले समय में अवश्य सफलता मिलेगी। और कोई लाख प्रयास कर ले, कोई कितनी ही जादू टोना कर ले, कोई तंत्र कर ले, कोई षड्यंत्र रच ले, फिर भी आपके विरोधी आपको परास्त नहीं कर पाएंगे। लेकिन ये तब होगा जब आपका समर्पण और आपकी भक्ति उस सुप्रीम पावर भगवान विष्णु के ऊपर रहेगी, उनकी शरणागति आप चले जाएंगे। समाज में खूब लोकप्रियता और निश्चित तौर पे बहुत बड़ा सम्मान भी आप पाने वाले हैं भगवान विष्णु की कृपा से। और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से आपकी गिनती भी रहेगी, ये भी स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रहा है। एक चीज से अवश्य बचे, दो नंबर का कोई भी कार्य आपके लिए सुटेबल नहीं रहेगा, कभी भी मत जाएं। और कोशिश करें, कोई अगर बहुत ज़्यादा मजबूर आदमी हो अपनी तरफ से जो कुछ कर सकते हैं जरूर करेंगे, बहुत बड़ा आशीर्वाद आपको लगेगा। दूसरी एक शानदार चीज आपकी हथेली में और है, आपका जो ये निम्न मंगल है उस पे आप देखेंगे तो एक शानदार रेखा आ रही है। जीवन में कितना भी बड़ा कष्ट हो, जीवन को संकट में डालने वाली कोई अगर बीमारी भी हो, तो भी ये रेखा आश्चर्यजनक रूप से आपकी मदद करेगी, आपके जीवन को खंडित नहीं होने देगी। दूसरा, जब सूर्य अपनी अच्छी अवस्था में आ जाएगा, अभी सूर्य आपका बहुत डाउन है, बहुत ज़्यादा दूषित है, इसी के कारण आपके जीवन में चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे आपका धन का स्तर हो, चाहे आपका करियर का क्षेत्र हो, चाहे जो है कहीं ना कहीं कुछ अलग प्रकार की चीज़ें हों, इसी के कारण आपके जीवन में ये चीज़ें नेगेटिव अवस्था में है। लेकिन अगर ये चीज़ अच्छी है आपकी और ये आप ठीक कर लेते हैं, जिसका मैं शानदार उपाय दूंगा आपको, और बड़े शानदार ठोस प्रमाण आपको जीवन में मिलेंगे, शानदार परिणाम। ये रेखा कह रही है कि सूर्य के जितना जल्दी ठीक होने पर आपको इसके परिणाम बड़े ठोस मिलने वाले हैं। कहीं ना कहीं आपको दूसरों का सहयोग शानदार रूप में मिलेगा और ऐसा लगेगा कि आपके जीवन में पवन पुत्र हनुमान जी की विशेष कृपा है या भगवान की बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर है। दूसरा, ये लकीर इंगित कर रही है कि आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि के आप मालिक हैं, लेकिन सूर्य के कमजोर होने से, सूर्य के दूषित होने से वो प्रतिभा उस तीव्र बुद्धि को इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म की कमी है। आपके अंदर इस चीज की वजह से, इस लकीर की वजह से सोचने की, समझने की विशेष क्षमता है, लेकिन इसके कमजोर होने से, दूषित होने से उसका लाभ नहीं मिल रहा है। लेकिन जब ये भी ठीक होगा तो इसकी वजह से यकीन मानिएगा ऐसा व्यक्तित्व आपका निखर कर आने वाला है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और इसी की वजह से आपका व्यक्तित्व आने वाले समय में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा। इस लकीर की वजह से जब ये ठीक हो जाएगा सूर्य का पर्वत, आपको जमीन जायदाद से बहुत बड़ा लाभ मिलेगा।
और अगर ये भी बहुत शानदार स्थिति में उत्पन्न हो जाए, जो अभी ढाई से तीन वर्ष के बाद चीज़ों को बता रही है, तो ज़मीन के मानी मल्टीपल प्रॉपर्टी का आपको लाभ मिलेगा ज़बरदस्त रूप में। और चाहे करियर का मामला है, चाहे धन का मामला है, चाहे आपका बिजनेस का मामला है, उसमें स्टेबिलिटी तो आएगी, साथ में जो समरूपता है वो बहुत शानदार स्थिति में पैदा हो जाएगी और जीवन कहीं ना कहीं निखर करके सामने आता हुआ दिखाई देगा। शानदार परिणाम इसके आपको मिलेंगे। अब आपके प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न आपने किया है, आप लिखते हैं, सेहत कैसी रहेगी। देखिएगा, स्वास्थ्य, ये हमारा मणिबंध है और इस मणिबंध में आप देखेंगे आपका जो स्वास्थ्य की लकीर है इस प्रकार के बड़े बड़ी यव बना रही है। यव आकार अच्छा नहीं माना जाता है। और ये पहली रेखा स्वास्थ्य की रेखा, आरोग्य की रेखा और तंदुरुस्ती की रेखा होती है। दूसरा, इसके साथ साथ सूर्य का ये क्षेत्र आपका बड़ा दूषित है और चंद्रमा ये क्षेत्र भी आपका कमजोर स्थिति में है। तो चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो, चाहे तंदुरुस्ती का मामला हो, आपको सजग रहना है। छोटी प्रॉब्लम भी अगर जीवन में आती है तो इग्नोर नहीं करता है, करना है, डॉक्टरी सलाह लेनी है। और दो चीज़ें मैं आपको ठोस रूप में दे रहा हूँ, एक तो दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और एक जीवन काल के लिए वनस्पति स्नान। ये तीन चीज़ें अगर आप प्रॉपर तरीके से करते हैं तो चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो, चाहे तंदुरुस्ती का मामला हो, इसमें जो विकार दिखाई दे रहे हैं निश्चित रूप से आठ से दस महीने के बाद आप देखेंगे इसमें जो है, जो ये नेगेटिव फलादेश है ये ख़त्म हो जाएगा। चाहे आपका स्वास्थ्य का मामला हो, आरोग्य का मामला हो और तंदुरुस्ती का मामला हो, इसका लाभ आप उठाएंगे। दूसरा आप प्रश्न करते हैं, किसी ने कुछ किया तो नहीं है इन पर? किया तो कुछ नहीं है, लेकिन आपकी हथेली में पितृदोष है। ठीक, अब कैसा है देखिएगा, यहां से आपकी ये करियर और धन की रेखा, फिर ये यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, ठीक है ना, और यहाँ पे रेखाओं का जाल, ये आपके पितृदोष को बता रही है।
अब क्या करना है इसके लिए, सबसे पहले ये क्या प्रभाव डाल रही वो तो बताऊंगा, पहले इसके लिए क्या करना है आपने ये बता रहा हूँ। आप लोग जान रहे हैं कि बहुत जल्दी जो है पितृपक्ष आने वाले हैं और आपने इस पितृपक्ष में अपने कुल पुरोहित द्वारा, जो आपके कुल पुरोहित होंगे, अगर कुल पुरोहित नहीं है, कोई अच्छा जानकार ब्राह्मण, कर्मकांडी ब्राह्मण, जो ब्राह्मण देवता श्रेष्ठ लगे आपको, आपने जो है पितृपक्ष में उनको बुलाना है और श्राद्ध करवाना है। श्राद्ध कर्म कैसे करेंगे देखिएगा, उनको कहना है कि पितृदोष निवारण के लिए जो है आप श्राद्ध कर्म करिएगा और अपने श्रद्धा अनुसार उस ब्राह्मण देवता को भरपूर चीज़ों को देना है, क्योंकि वो चीज़ें आप अपने पितरों को दे रहे हैं जो अतृप्त अवस्था में है, जिसके कारण आपके जीवन पर बड़ा प्रभाव उसका पड़ रहा है। तो पितृदोष का निवारण इस समय जरूर करें, समय को न गंवाएं। और जब इस प्रकार की करियर और धन की रेखा रहती है और इस प्रकार से जो है जाल बनता है, तो इसका सबसे पहला प्रभाव आपके धन पर, आपके करियर में होता है। जो करियर की स्थिति होती है वो स्टेबल नहीं होती है, जो धन की स्थिति होती है वो भी बेहतरीन नहीं होती है। इन चीज़ों में अस्थायित्व नहीं आता है। दूसरा, सबसे पहला इसका प्रभाव पड़ता है आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन में उलझने रहती हैं, दुविधाएं में रहता है व्यक्ति और कंफ्यूजन की स्थिति क्रिएट होती रहती है। और जब व्यक्ति की जो निर्णय लेने की ताकत है वो धीरे-धीरे क्षीण होने बैठ जाती है। दूसरा, इसका जो प्रभाव है आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें विकार आते हैं। तीसरा, इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता, कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख है, उस सुख का जो भोग है व्यक्ति नहीं कर पाता है, उसके आगे परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं। चौथा, इसका जो प्रभाव है आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। आर्थिक रूप से आप कितना ही सबल होना चाहें, लेकिन ये आपको दुर्बलता की ओर ले जाते हैं, बीमारू स्थिति की ओर ले जाते हैं, दरिद्रता जिसे कहते हैं। पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पे पड़ता है।
आपका जो सफलता का स्तर होना चाहिए वो धीरे धीरे गिरना शुरू हो जाता है और इतनी तीव्रता से गिरना शुरू कर लेता है कि उसे संभाल नहीं सकते हैं। इस प्रकार की चीज़ें आती हैं। क्या करना चाहिए? एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और एक वनस्पति स्नान आपको जरूर करना चाहिए। और पितृपक्ष आ रहे हैं तो पितृपक्ष में जो है पितरों के निमित्त आपको ब्राह्मण देवता को बुलाकर पितृदोष का निवारण करना है। आप पे किसी ने कुछ नहीं किया है, सिर्फ पितृदोष आपकी हथेली में है। तीसरा बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपने लिखा है, करियर कैसा रहेगा। देखिएगा, अभी करियर बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं है, बहुत ज़्यादा विस्तार या ब्रांड के तौर पे नहीं उभर रहा है। जो फैलाव होना चाहिए उस फैलाव की स्थिति में नहीं आ रहा है। उसके लिए आपको एक तो करियर और धन की रेखा को शानदार स्थिति में लाना है और इसके लिए पितरों के निमित्त और दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको जरूर करनी है और दिव्य सूर्य क्रिया और सूर्य उपासना, ये चीज़ें जरूर करेंगे, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ आपको होगा। इसका लाभ थोड़ा लेट मिलेगा लेकिन मिलेगा और आपका करियर भी आगे अच्छा रहेगा। चौथा आप कहते हैं धन अर्जन कैसा रहेगा। अभी तो दो चीज़ें बता रही है कि धन के मामले में बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा धन अर्जन नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन सूर्य के ढैया में बैठा हुआ है, उसके बाद मानी दो सालों के बाद कहीं ना कहीं धन के मामले में अच्छी खासी वृद्धि होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो आगे निरंतर चलेगी। पांचवा सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न आप करते हैं, आप लिखते हैं प्रॉपर्टी बना पाएंगे। निश्चित तौर पे जो है आप अपने जीवन काल में मल्टीपल प्रॉपर्टी बनाएंगे जबरदस्त रूप में, बिल्कुल भी फिक्र न करें। छठवां प्रश्न आप कहते हैं बिजनेस क्लिनिक कैसा रहेगा। व्यापार के लिए आपका बुध बहुत शानदार है, लेकिन विस्तार के लिए सूर्य अभी जो है अच्छी स्थिति में नहीं है और स्टेबिलिटी के लिए जो है आपकी लक्ष्मी की रेखा, शनि रेखा ठीक नहीं है। तो एक अकेले के अच्छे होने से इन चीज़ों में जो है खास वृद्धि नहीं दिखाई दे रही है। कम से कम दो साल, दो सालों के बाद आपका बृहस्पति वैसे भी अच्छे फल दे रहा है तो बिजनेस में अच्छा खासा रहेगा, लेकिन जो वास्तविक स्थिति दे रही है दो सालों के बाद दिखाई दे रही है। अपना घर कब बनेगा?
पैंतालीसवें वर्ष से लेके पचासवें वर्ष के बीच में घर आपका आपको प्राप्त हो जाएगा। ये निश्चित तौर पे आपकी हथेली यहाँ पे दिखाई दे रही है बनाते हुए। पत्नी के साथ तालमेल कैसा रहेगा? आपका जो बृहस्पति है वो शानदार स्थिति में है, लेकिन अभी जो पितृदोष है और नेगेटिव ऊर्जा हथेली में है उसके कारण चाहे दाम्पत्य जीवन हो, चाहे परिवार हो, चाहे जो है कुटुंब हो, उसका जो सुख है, जो चीज़ों में तालमेल है, उसको आपको खुद बना के चलना है। नौवां प्रश्न आप पूछते हैं, बच्चों की पढ़ाई वो सेहत कैसी रहेगी? देखिएगा, इसके लिए उनकी हथेलियों का विवेचना करना होगा, तभी जीवन से पता चलेगा। हाँ, आपका शुक्र थोड़ा सा अभी तिकोना नुमा है, लेकिन ठीक है, आगे बच्चों का सपोर्ट और उनकी तरफ से खुशियां आपको जरूर मिलेंगी, ये दिखाई दे रहा है। देखिएगा, आपके प्रश्न इतने ही थे। दूसरी रेखा है ये धन और संपत्ति की रेखा। ये रेखा करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है। ये तो ठीक है, लेकिन धन और करियर की रेखा अभी अच्छी नहीं है, तो थोड़ा टाइम लगेगा संपत्ति और अच्छा धन अर्जन करने में। तीसरी रेखा आपकी बहुत शानदार है, निश्चित रूप से ये सुख की रेखा है। आपका सूर्य शानदार स्थिति में आने पे, चंद्रमा के पुष्ट और सुंदर स्थिति में आने पर यकीन मानिएगा, कम से कम अगर हम बात करें यहाँ पे पैंतालीसवें वर्ष से, पैंतालीसवें वर्ष जैसे ही आप पार करते हैं, आपको अपने स्वास्थ्य, अपने धन और अपने ऐश्वर्य भोगने का शानदार सुख प्राप्त होता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो चीज़ें आपकी हथेली में अच्छी और बुरी दोनों हैं, लेकिन अच्छी चीज़ों को आपको बढ़ावा देना है। ये आपका बुध का पर्वत है जो एक अच्छी और शानदार स्थिति में दिखाई दे रहा है। तो निश्चित रूप से चाहे व्यापार के लिए हो आपका बुध शानदार है, चाहे वाणी की ताकत के लिए हो उसके लिए भी अच्छा है। तन की सुंदरता भी बहुत अच्छी रहेगी क्योंकि ये पैकेजिंग का मालिक है, तन की सुंदरता को बढ़ाता है। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा। अगर आप अपने जीवन काल में योजना बनाकर चलें तो इसका लाभ आपको बहुत अच्छा होगा। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे, सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानते हैं, इसका लाभ होगा। उंगली सीधी खड़ी है और कहीं ना कहीं इसके पहले पौरवे तक पहुंचती हुई दिखाई दे रही है। ठीक पैंतालीसवें वर्ष के बाद से अगर देखा जाए तो आपके व्यापार में उत्कृष्टता हासिल होगी। आपको एक अच्छे और पहचान बनाने वाला व्यापार आपका बढ़ेगा।
और कहीं ना कहीं उच्च वर्ग का व्यक्तित्व आपका रहेगा, श्रेष्ठ और सफल व्यक्तित्व के धनी होंगे। दो कारणों से, एक तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स शानदार रहने वाली है, जिसके कारण आप सफल हो रहे हैं। दूसरा, आपके अंदर जो अपने बलबूते पे कुछ करने वाला गुण है वो निखर करके आ रहा है, जो आपको श्रेष्ठ अवस्था में ले जा रहा है। तो ये दो चीज़ें आपको निश्चित ही जो है जीवन में बड़ी सफल बनाती हुई दिखाई दे रही है। सूर्य की स्थिति देखें तो दोषयुक्त है अभी सूर्य और सही तरीके से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है, जिसके कारण जितना प्रयास आप कर रहे हैं आप उन प्रयासों में पूरी तरह से सफल नहीं हो पा रहे हैं। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो उस प्रकार से आपको नहीं मिल पा रहा है। जो क्वालिटी आपके अंदर है, जो योग्यता आपके अंदर है, जिस प्रकार से चीज़ों को निखर के आना चाहिए थे, उभर के आना चाहिए था, वो उस प्रकार से नहीं आ पा रहा है। एक सहजता से, एक सरलता से जो रास्ता मिलना चाहिए था, उसमें अड़चनें दिखाई दे रही हैं, सूर्य के दूषित होने के कारण, कमजोर होने के कारण। और जब सूर्य की ऐसी स्थिति रहती है तो यकीन मानिएगा, व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाए तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश, व्यक्ति वो ब्रांड बनकर नहीं उभर पाता है, जिसने, जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार को शुरू किया था। ऐसे में व्यक्ति अगर नौकरी भी करता है तो वो ग्रोथ उसको हासिल नहीं होती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। धन की स्थिति भी बहुत शानदार नहीं रहती है, पूर्णता नहीं आती है। ये होता है तब जब आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में ना हो, और आपका यही है। और इसके कारण जीवन के तमाम आयामों पे प्रभाव पड़ता है, चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की खुशहाली हो, उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की चिंता करनी पड़ती है। ये चीज़ें हमेशा साथ नहीं देती हैं। तो इसके लिए आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया और सूर्य उपासना जरूर करनी है। दे रहा हूं मैं। अगर आप विधिवत तरीके से दोनों चीज़ें करते हैं तो ध्यान रखिएगा, धीरे धीरे आठ से दस महीने के बाद आप देखेंगे आपका जीवन जादुई तरीके से बदलने बैठ जाएगा।
जहाँ आपकी शारीरिक स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी, तो जरूर करिएगा। सूर्य की उंगली भी सीधी खड़ी है, आपका मेहनती स्वभाव को दिखा रही है कि कहीं ना कहीं, और वही आपकी शनि की उंगली भी बता रही है। आपकी लीडरशिप की क्वालिटी को ये उंगली दिखा रही है। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी अभी यही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे शनि की स्थिति देखें तो ये यहाँ पे उठा हुआ है और ये यहाँ पे बैठा हुआ है। जब उठा हुआ होता है तो सुबह उठने में कई बार आलस्य बहुत ज़्यादा आता है, कई बार जीवन में बेवजह की चिंताएँ देखने को मिलती हैं या कोई ना कोई ऐसी वजहें बनती हैं जिसके कारण व्यक्ति तनाव में रहता है। जब ये दबा हुआ होता है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को जीवन में अपने कार्यों में हल्के फुल्के धोखे मिलने शुरू हो जाते हैं और अंदर से व्यक्ति थोड़ा थका थका सा महसूस करता है। जो काम आज करना है यार चलो कल करेंगे, इस प्रकार का आलस्य को ये घेरता है। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया इसके लिए बहुत अच्छा है। हाँ, यहाँ पे चतुष्कोण शानदार रूप में दो दो बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो और बृहस्पति भी पुष्ट है, शानदार अवस्था को पैदा करा रहा है। ये वर्ग का निशान जैसे जैसे अच्छी स्थिति में आएँगे अपना फलत्व देंगे, कहीं ना कहीं जो है धन की स्थिति मजबूत होने बैठ जाएगी। कुशल प्रशासक और दूरदर्शी हैं आप, इसका आप फायदा उठाएँगे। चाहे आप कितनी ही गरीब घर में पैदा हुए हों, अपनी मेहनत से बहुत ऊँचा मुकाम आप हासिल करेंगे। सारी जो भौतिक सुख सुविधाएँ हैं आपको निश्चित ही प्राप्त होने वाली हैं, ये चिन्ह बता रहा है। आपको लेविश लाइफ जीना बहुत ज़्यादा पसंद रहेगा, ये दिखा रहा है। चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में अगर आप काम कर रहे हैं तो इसकी वजह से आपको ऊँचा मुकाम हासिल होगा, बड़ी सफलता आप जीवन में पाएँगे। ये बहुत शानदार चिन्ह है। आपका निम्न मंगल, आपका उच्च मंगल दोनों शानदार हैं। तो जीवन में पराक्रम हमेशा बना रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव आपका बना रहेगा, ये दिखाई दे रहा है। शुक्र भी बहुत अच्छा है।
लेकिन थोड़ा सा जो है उभर रहा है। तो शुक्र से संबंधित जो परेशानियां हैं वो थोड़ा परेशान कर सकती हैं आठ दस महीने तक, उसके बाद चीज़ें ठीक रहेंगी और आगे परिवार का सुख, सांसारिक सुख भी अच्छा है रहेगा। थोड़ा चंद्रमा आपका वीक है, कभी-कभी मन भटकाव की स्थिति में आ सकता है, कभी-कभी मन जो है बेचैनी की स्थिति में आ सकता है। तो जल का सेवन ज़्यादा करें और खाना खाने के बाद जो है पानी जरूर पिएं। मस्तिष्क रेखा आपकी बहुत सुंदर है, ये आपके जो है बौद्धिक स्तर को बताती हुई दिखाई दे रही है कि अच्छा बौद्धिक स्तर आपका रहने वाला है, आप अपने दिमाग से काम करेंगे। जन्म स्थान से दूर यहाँ पे जो है उन्नति दिखाई दे रही है, लेकिन कर्म ऐसे करेंगे कि अंत में मोक्ष की प्राप्ति दिखाई दे रही है। यहाँ पे ये चीज़ जो है दिख रही है जो आपकी स्वतंत्र विचारधारा को दिखा रही है। किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में आप काम कर नहीं सकते हैं। अपने स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको पसंद है और अपने मन मर्जी के मालिक हैं। थोड़ा जिद्दीपना भी आपके अंदर जीवन में बना रहेंगे, किसी के बहुत ज़्यादा सुनेंगे नहीं, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस भी आपके अंदर दिखाई दे रहा है मंगल के कारण। कई बार जल्दबाजी में, अति उत्साह में, ओवर कॉन्फिडेंस में बड़ा निर्णय लेना आपके लिए जो है नुकसानदेह साबित हो सकता है, जो चिंता का कारण भी बन सकता है। इस पे विशेष ध्यान दें। करियर और धन की रेखा के बारे में मैंने बता दिया है। अब अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो लगभग मैंने सारी चीज़ों के बारे में आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।